हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आपका फिर से स्वागत है। आज हम बनाएंगे मसाला अरबी, जो बहुत ही खड़ी खड़ी क्रिस्पी बनाएंगे और बहुत ही टेस्टी। तो बनाते हैं फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे ले ली है अरबी। तो अरबी को हमने सबसे पहले क्या करना है, बहुत ज़्यादा मिट्टी होती है अरबी में, आपने देखा होगा। तो मैंने ये सबसे पहले अरबी को धो लिया है, इसकी मिट्टी हटा दी है। तो आप देख सकते हो, कभी भी हम अरबी लेने जाएंगे तो कभी कई बारी होती है कि हमारी अरबी नहीं गलती, तो कई बारी हम लोगों को, कई लोगों को लेनी नहीं आती। तो मैं आपको तरीका बता देती हूँ। इस तरीके से हमें अरबी लेनी है। आप देख सकते हो ये गोल भी है और साथ में लंबी भी। तो इस तरीके से हमें गोल गोल अरबी लेनी है, तो बहुत ही अच्छी बनती है और बहुत जल्दी गल भी जाती है। तो सबसे पहले मैंने क्या करना है, अरबी को छीलना है। तो इस तरीके से हम चाकू की मदद से ऐसे छील सकते हैं। पीलर की मदद से अगर हम अरबी को छीलेंगे फ्रेंड्स, तो अरबी हमारी बहुत ज़्यादा वेस्ट हो जाती है। तो मैं आपको पीलर से भी छील के दिखा देती हूँ। पीलर से छीलने से इस तरीके से छिक्कल निकलेगा। तो मैं इसको चाकू की मदद से छीलूंगी। तो चाकू से बहुत आसानी से ये छील जाती है गीली होने के बाद। तो ऐसे ही मैं सारी अरबी छील लेती हूँ। तो अरबी को कभी भी छील कर और काट कर नहीं धोनी चाहिए। तो मैं एक बारी मैंने मिट्टी इसकी हटा दी है और एक बारी मैं इसको छीलने के बाद धोऊंगी। तो इस तरीके से हमने ये सारी अरबी को छील लेना है। बहुत ही झटपट छिल जाती है ये इस तरीके से। गर्मियों के मौसम में ही आती है, तो हम किसी भी तरीके की बना सकते हैं। आज मैं आपको सिखाऊंगी मसाला प्याज वाली अरबी सूखी। तो मैंने पहले भी अपनी वीडियो में कई तरीके की अरबी सिखाई हुई है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, ये मैंने सारी अरबी देख सकते हो, सारी अरबी मैंने ये छील ली है। तो फिर कई जनों के हाथों में ये अरबी छीलते टाइम खारिश होती है, तो फिर वो क्या करें कि अरबी जब भी हमें छीलनी है फ्रेंड्स, तो आप अरबी छीलने से पहले अपने हाथों में सरसों का तेल लगा लीजिएगा। उसके बाद आपके हाथों में खारिश बिल्कुल नहीं होएगी। तो फिर देखो, मैंने सारी अरबी छील ली है, मेरे हाथों में खारिश नहीं होती। तो अब मैं इसको अच्छी तरीके से धो लूँगी मल मल के। तो काटने के बाद हमें कभी नहीं धोनी चाहिए अरबी, वरना लेसली सी हो जाती है। तो मैं इसको अच्छे से रगड़ रगड़ के मल मल के धो लेती हूँ अरबी को। अभी अरबी को मैंने अच्छे से धो लिया है। अभी हमें इसको एक कोने पे, अगर हमें जल्दी बनानी है तो हम इसको पौने से पोंछ के बना सकते हैं। तो फिर मैं इसको हवा में रख दूंगी, तो ये थोड़ी देर के लिए अच्छे से इसका पानी सूख जाएगा। तो इस तरीके से हमें पोंछ के बनानी है, तो अरबी हमारी बहुत ही अच्छी बनेगी।
तो अरबी को मैंने अच्छे से पोंछ लिया है। तो अभी मुझे इसको लंबा लंबा काटना है, तो मैं आपको 1 से 2 पीस काट के दिखा देती हूँ इस तरीके से। तो मैं इसको पूरी अरबी को इस तरीके से काट लूँगी। इसको बहुत पतला भी नहीं काटना और बहुत मोटा भी नहीं। तो आप देख सकते हो कितने अच्छे तरीके से मैंने ये लंबी लंबी अरबी काटी है। तो ये सारी अरबी मैं इस तरीके से ही फ्रेंड्स काट लूँगी। तो आप देख सकते हो मैंने अरबी को ये पतला पतला लंबा लंबा काट लिया है। तो अरबी को मैंने सबसे पहले छील के अच्छे से धो लिया था, फिर सुखा के इसको काट लिया है। तो अभी हमने इसमें डाल देना है थोड़ा सा नमक। तो नमक डालने से ये बहुत ही टेस्टी बनेगी। इसको हम हिला लेते हैं, इसको अच्छे से हम मिला लेंगे। तो इस तरीके से नमक लगाने से अरबी में हमारे अच्छे से नमक चला जाएगा और बहुत ही टेस्टी बनेगी ये। तो अभी हमने करना है इसको फ्राई। तो फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ पे फ्रेंड्स ऑयल गरम कर लिया है। तो अभी हम इसको कर लेंगे बिल्कुल फ्राई। तो जितनी अरबी हमारी आती है उतनी हम इसको फ्राई कर लेते हैं। तो इसको बिल्कुल ही मैंने ब्राउन करके क्रिस्पी होने तक फ्राई करना है। अभी अरबी देखो फ्रेंड्स, आप देख सकते हो कि ये हमारी फ्राई हो गई है। अरबी जो है तेल के ऊपर तैर रही है। तो अगर अरबी हमारी तेल के ऊपर तैरने लग जाती है तो समझ लो ये गल भी गई है और अच्छे से सिक गई है। तो अभी मैं इसको निकाल लेती हूँ। तो सारी अरबी को हम इस तरीके से ही फ्राई कर लेंगे। अरबी फ्रेंड्स हमारी अच्छे से फ्राई हो गई है, आप देख सकते हो बहुत बढ़िया से ये गल गई है। तो इस तरीके से हम अरबी बनाते हैं तो बहुत ही टेस्टी और बहुत ही अच्छी बनती है। तो अभी हम इसको बनाना शुरू करते हैं। तो फिर मैं कढ़ाई में डाल दूंगी फ्रेंड्स ये थोड़ा सा ऑयल। तो ऑयल डालने के बाद मैं इसमें डाल दूंगी थोड़ी सी हींग। तो इसमें हम हींग का जरूर उपयोग करेंगे, हींग से बहुत फायदे होते हैं। और थोड़ी सी हम डालेंगे इसमें आधा चम्मच करीब अजवाइन। तो अरबी में अजवाइन बहुत ही टेस्टी लगती है। तो थोड़ा सा हम इसको हाथ से क्रिस करके डालेंगे तो इससे बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आ जाएगा पूरी अरबी में। तो आप देख सकते हो ये मैंने लिए हैं ये लंबे लंबे कटे हुए 3 प्याज। तो मैंने ये लिए हैं प्याज फ्रेंड्स। तो इसको कर लेंगे बिल्कुल बढ़िया से फ्राई। इसको हल्का सा ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे।
तो प्याज आप फ्रेंड्स देख सकते हो कितने बढ़िया से ये खिले खिले ब्राउन ब्राउन हो गए हैं। हमें इसी तरीके के प्याज चाहिए। तो अभी हमने इसमें डाल देना है कुछ मसाले। तो मसाले में हमने डालना है 1 चम्मच फ्रेंड्स डालना है मैंने ये पिसा हुआ धनिया पाउडर, और आधा चम्मच करीब लिया है मैंने ये नमक। थोड़ी सी डालेंगे हम इसमें हल्दी, और आधा चम्मच लेती हूँ फ्रेंड्स मैं ये लाल मिर्च पाउडर। तो आप ये सारी चीज़ें टेस्ट के अनुसार डाल सकते हो। तो ये सारी चीज़ें डाल के मैं इसमें डाल दूंगी ये जो फ्राई हमने अरबी की है फ्रेंड्स, इसको डाल देंगे। तो आप, मैं इसमें सूखे मसालों से बना रही हूँ, तो ये सूखी सूखी, अगर आप चाहो तो इसमें टमाटर भी यूज कर सकते हो। तो फिर मैं इसको इस तरीके से डाल दूंगी। तो सिम गैस पे मैं इसको इस तरीके से ही मसाले के साथ अरबी को भूनूंगी 5-7 मिनट के लिए, ताकि मसाले के फ्लेवर जो है हमारी अरबी के अंदर चले जाएं। तो फ्रेंड्स देख सकते हो ये 5-7 मिनट बाद ये बहुत ही बढ़िया से ये हमारी अरबी में मसाला लग गया है और बहुत ही ये टेस्टी बन चुकी है। तो अभी मैं इसको गैस को कर दूंगी फ्रेंड्स बंद। तो ये बिल्कुल रेडी है बनके। तो इसमें डाल देंगे हम लास्ट में ये थोड़ा सा हरा धनिया। तो फ्रेंड्स हरा धनिया डाल देते हैं हम इसमें, इसका बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। तो आप इस तरीके से सूखी अरबी बनाइए, ये बहुत ही टेस्टी बनेगी और बहुत ही झटपट ये बन जाती है। तो आप देख सकते हो फ्राई करने के बाद ये बहुत ही जल्दी बन के रेडी हो गई है। फ्रेंड्स ये मेरी मसाला अरबी आपको पसंद आई है तो मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। साथ में अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो रेड बटन को दबा के फ्रेंड्स सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को भी, ताकि आने वाली नेक्स्ट वीडियो सबसे पहले आपको देखने को मिले। फ्रेंड्स मिलते हैं किसी अगली नई वीडियो के साथ, जब तक के लिए बाय फ्रेंड्स।